हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है तौफीक और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Lakshya Studios. तो आज हम देखेंगे कि हम T-shirt को mockup कैसे कर सकते हैं। ख़ासतौर पे अगर हमें लोगो mockup करना है, अगर डिज़ाइन हमें mockup करना है तो वो भी हम कर सकते हैं, लेकिन इस वीडियो में हम फोकस करेंगे कि लोगो अगर हमें T-shirt के ऊपर mockup करना है तो वो कैसे कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल आसानी से। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक ऑलरेडी लोगो क्रिएट किया हुआ है, ये आप देख सकते हो, ये लोगो मैंने क्रिएट किया है। तो उसके बाद सबसे पहले तो ये जो यहाँ पे ऑलरेडी लोगो है इसको मैं रिमूव करता हूँ। तो मैं यूज़ करता हूँ फिल ऑप्शन का, तो इसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। और अगर आप इस T-shirt को देखें ध्यान देकर, यहाँ पे कंटेंट अवेयर रख के इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। इस T-shirt को अगर आप देखें तो यहाँ पे एक साइड में बहुत ज़्यादा शेडोज़ हैं और एक साइड में यहाँ पे हाईलाइट्स हैं, तो ये कॉन्ट्रास्ट ज़्यादा है यहाँ पे हाईलाइट्स और शेडो में आप देख सकते हो। तो इसीलिए इन तो इस तरह के T-shirt के ऊपर लोगो अप्लाई करना या mockup क्रिएट करना थोड़ा सा मुश्किल जाता है लोगों को, लेकिन बहुत ही आसान है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे लोगो प्लेस कर देते हैं सबसे पहले तो। ये देखिए लोगो प्लेस कर दिया यहाँ पे मैंने। उसके बाद इसको मैं स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर देता हूँ, क्योंकि क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज़ ना हो इसलिए, नहीं तो अगर हम इसको स्मार्ट ऑब्जेक्ट नहीं करेंगे तो क्वालिटी इसकी रिड्यूस हो सकती है। तो स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर दिया इसको मैंने। उसके बाद सपोज़ मुझे इतनी साइज़ चाहिए, साइज़ आप डिसाइड कर लो। तो मुझे सपोज़ थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, ये साइज़ मुझे चाहिए। तो ये एक बार साइज़ फाइनल होने के बाद हमें सीधा जाना है। अभी कुछ लोग यहाँ पे ब्लेंडिंग ऑप्शन का यूज़ करते हैं तो उससे भी हो जाता है कई T-shirts में, मतलब जो कि कुछ तरह के T-shirt पे वर्क करेगा, लेकिन हर तरह के T-shirt पे, मतलब जहाँ पे हाईलाइट्स और शेडो में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो बहुत डार्क और यहाँ पे ब्राइट है, तो ये शेडो और हाईलाइट्स में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, कॉन्ट्रास्ट है। तो इसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे, हम सीधा इस लेयर में यहाँ पे राइट क्लिक करके आप ब्लेंडिंग ऑप्शन में जा सकते हो, या सीधा आप डबल क्लिक करके भी जा सकते हो ब्लेंडिंग ऑप्शंस में। तो ब्लेंडिंग ऑप्शंस में जनरल कैटेगरी में यहाँ पे आप जाना है अपने को। ये देखिए हमें यहाँ पे रहना है ब्लेंड इफ ग्रे, इस कैटेगरी में हमें यहाँ पे ट्राई करना है। तो ये अगर हम ये देखिए ये पॉइंट्स स्लाइडर जो है इनको अगर स्लाइड करके देखें तो ये फ़र्क यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा। तो ये जो पॉइंट्स है इनको हमें स्प्लिट करना है। तो सबसे पहले देखिए ये अगर मैं ऐसे करूँगा तो पूरा यहाँ पे जा रहा है। तो यहाँ पे जो है डार्क में तो नेचुरली हमें यहाँ पे जो चीज़ें हैं वो दिखनी नहीं चाहिए, क्योंकि अंधेरे में है और जो अंधेरे में चीज़ें हैं वो दिखनी नहीं चाहिए। लेकिन यहाँ पे देखिए दिख रहा है। तो रियलिस्टिक कब दिखेगा, अगर यहाँ पे ये हाइड हो जाए और यहाँ पे इस साइड में यहाँ पे दिखे और ये जो फोल्ड वगैरह है वो थोड़ी सी नेचुरल, मतलब डिज़ाइन भी फोल्ड दिखे तब ये रियलिस्टिक लगेगा। तो इसी को मैं यहाँ पे ले लेता हूँ और इसको स्प्लिट करने के लिए ऑल्ट की प्रेस करके क्लिक कीजिए, या अगर आप मैक यूज़ करें तो ऑप्शन की करके, तो ये स्प्लिट हो जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो देखिए तो इसको और थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ। तो ये देखिए रियलिस्टिक बहुत जल्दी ये लगने लगेगा कुछ इस तरह से। ये देखिए हाइड हो गया। इसको अगर आप नज़दीक लेके आओगे तो ये और ज़्यादा कॉन्ट्रास्ट यहाँ पे बढ़ाएगा। देखिए कॉन्ट्रास्ट ये बढ़ रहा है और ये कॉन्ट्रास्ट यहाँ पे कम हो रहा है। तो इसको हल्का सा मैं ले लेता हूँ क्योंकि ये मुझे बिल्कुल हाइड करना है। ये देखिए थोड़ा सा पीछे लेके जाता हूँ तो थोड़ा सा मुझे दिखाना है कि वहाँ पे है कुछ, तो ये स्लाइटली, और ये देखिए आप फोल्ड वगैरह यहाँ पे बिल्कुल अच्छी तरीके से दिख रहा है। तो बिल्कुल ही रियलिस्टिक यहाँ पे ये लुक आ गया। इसको ओके कीजिएगा। अगर आपको चाहिए तो इसकी ओपेसिटी भी आप कम कर सकते हो। ये देखिए ओपेसिटी आप थोड़ा बहुत यहाँ पे कम करके देख सकते हो अगर आपको और ज़्यादा रियलिस्टिक इफेक्ट चाहिए तो। तो ये मुझे 85 ये ठीक लग रहा है। ये देखिए ये आप देख सकते हो। तो वापस मैं एक बार आपको दिखाता हूँ। ये देखिए ये लोगो मतलब बिफोर आफ्टर ये आपको कंपैरिजन अगर करना है तो ये देखिए इसके ऊपर मैं रख देता हूँ हल्का सा इसको छोटा मैच करने के लिए। ये देखिए ये इस तरह से था हमारा जो बिफोर था और ये आफ्टर। देखिए बहुत ही रियलिस्टिक यहाँ पे लग रहा है। तो इतना आसान है यहाँ पे टी शर्ट्स पे mockup क्रिएट करना। और इस वीडियो में हमने सिर्फ देखा कि लोगों का mockup कैसे करना है, जो ब्रांडिंग के लिए वगैरह किया जाता है उसका mockup कैसे करना है वो देखा हम हमने देखा। और इसकी ओपेसिटी शायद मैं बढ़ा ही देता हूँ, थोड़ा सा हंड्रेड रख देता हूँ, हंड्रेड ही अच्छी लग रही है इस टी शर्ट पे। आप आपके हिसाब से यहाँ पे कर सकते हो। आप देख सकते हो कि फोल्ड वगैरह जो है बिल्कुल रियलिस्टिक यहाँ पे लुक आ गया। तो ब्लेंड इफ ऑप्शन का यूज़ करके हमने यहाँ पे ये काम किया। और ये देखिए इसमें आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, ये स्लाइडर सिर्फ आप लेफ्ट राइट करके देखिएगा, आपको ये यूज़ करके ही पता चलेगा। ब्लेंड इफ ऑप्शन ऐसा ऑप्शन है जब तक आप यूज़ नहीं करोगे तब तक ये आपको समझ में नहीं आएगा। तो इसको यूज़ कीजिएगा, जैसे जैसे आप इसको यूज़ करोगे ये ऑटोमेटिकली आपको समझ में आता जाएगा कि इसका मतलब टेक्निक क्या है। तो ये स्लाइडर सिर्फ आपको जहाँ पे भी आपको स्लाइडर दिखे, ना सिर्फ यहाँ पे, कहीं पे भी Photoshop में, उनको आप लेफ्ट राइट करके देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा स्लाइडर्स का काम क्या होता है। तो कुछ इस तरह से हमने ये mockup क्रिएट किया लोगों का टी शर्ट के ऊपर। तो ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको यूज़फुल लगा होगा। तो अगर यूज़फुल लगा तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and see you and I see you.